नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, देखते हैं ट्वेल्व जून के current affairs. तो फर्स्ट आर्टिकल है सरदार सरोवर डैम के बारे में। सरदार सरोवर नर्मदा डैम जो है बनाया गया था एक साल पहले, आपको मालूम होगा, बहुत कंट्रोवर्सी भी हुई थी। मेधा पाटकर जी हैं, उन्होंने बहुत विरोध किया था इसका। तो इस डैम के बनने के बाद क्या हुआ है, हिस्ट्री में पहली बार समर में जो है इस डैम ने पानी दिया है अपने जो उसका जो फीडिंग एरिया है, कमांड एरिया है वहाँ पर। इससे पहले कभी भी नर्मदा में समर के दौरान पानी नहीं रहा था, ठीक है। ये डैम जो है केवड़िया डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है। तो इस डैम मतलब इस आर्टिकल से ये मालूम चलता है हमें कि डैम बनाने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, कि हाँ डैम बनने के बाद अब जो है नर्मदा में पानी है और जो है जो वहाँ के आसपास के खेत हैं उनको फॉर इरिगेशन पानी मिल सकता है, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं अगला आर्टिकल। अगला आर्टिकल है वैक्सीन हेजिटेंसी के बारे में। अभी उड़ीसा में कुछ ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उन्होंने विरोध किया है वैक्सीन लगवाने का। और भी जगहों पर जो है विरोध होता है, लोगों के मन में भावना भी है कि जो है कि हमें वैक्सीन नहीं लगानी, इसमें इसको लगाने से जो है ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जो है डब्ल्यू एच ओ ने इस चीज़ के प्रति आगाह किया है या फिर वार्न किया है। तो जान लेते हैं कि what is vaccine hesitancy. तो वैक्सीन हेजिटेंसी को जो डब्ल्यू एच ओ डिफाइन करता है किस तरीके से, a delay in acceptance और refusal of vaccine despite the availability of vaccine services. Vaccine के होने के बाद भी अगर हम उसका उसको रिफ्यूज़ कर रहे हैं लेने के लिए या एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं या देरी कर रहे हैं वैक्सीन लगवाने में, that is called a vaccine hesitancy. ये अराउंड नाइन्टी परसेंट कंट्रीज़ में ये प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं केवल इंडिया के अंदर है, नाइन्टी परसेंट कंट्रीज़ में प्रॉब्लम है ये। तो इसका मेन रीज़न क्या है, that is misinformation, religious propaganda, social media. भाई जो इन्फॉर्मेशन है वैक्सीन को लेकर वो गलत तरीके से फैलाई जाती है कि हाँ वैक्सीन में जो है वैक्सीन लगवाएंगे तो आपकी डेथ हो जाएगी, या फिर ये तो जो है इसमें बहुत गलत टाइप के मतलब जो है केमिकल यूज़ किए गए हैं जो रिएक्शन कर सकते हैं बॉडी के अंदर। तो ये गलत इन्फॉर्मेशन फैलाई जाती है जिससे लोग डर जाते हैं और वो वैक्सीन नहीं लगवाते हैं। दूसरी बात है कि जो है कुछ ये बात फैलाई जाती है कि भाई इसमें किसी जानवर का मतलब जो है पार्ट है जो कि आपके रिलीजियस सेंटीमेंट को हर्ट कर सकता है, तो भी लोग वैक्सीन लगवाने से डरते हैं। और थर्ड है सोशल मीडिया का यूज़ करके जो है फॉल्स इन्फॉर्मेशन भेजते हैं, या फिर ये ब्लेम ये मतलब जो क्लेम करते हैं कि जो है इससे आपको और डिजीज़ भी हो सकती है। तो ये रीज़न है, और भी रीज़न हो सकते हैं जो आपको समझ में आप मेंस में इसको लिख सकते हो। और मेनली तो जो है आपको ये जानना था कि what is vaccine hesitancy, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है ऐशी के बारे में। ये जो है रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है बाय एजुकेशन मिनिस्टर। तो इस बार भी जो है उन्नीस बीस की रिपोर्ट रिलीज़ करी गई है।
ये जो फुल फॉर्म है ऐसी की वो क्या है? All India survey on higher education. मतलब कि हमारे देश में जो हायर एजुकेशन है उसका स्टेटस क्या है, एक साल में क्या रहा, उस उसके बारे में रिपोर्ट होती है। आजकल ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है, तो इसकी जो मतलब परफॉर्मेंस है वो देख लेते हैं कि क्या क्या रही है इस साल की, जिससे कि आपको आइडिया हो कि हमारे देश में क्या इस समय कंडीशन है हायर एजुकेशन को लेकर। तो ये रिपोर्ट जो है प्रोवाइड कराती है current current status on higher education in the country. तो इस समय जो है 2019-20 में जो टोटल एनरोलमेंट हुआ, मतलब कि जो लोगों ने एडमिशन लिया हायर एजुकेशन में, वो कितने थे? 3.85 करोड़, ठीक है, जो कि पिछले साल कितना लिया था, मतलब 18-19 में कितना लिया था, 3.74, उससे ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? 11.36, मतलब कि 3% का ग्रोथ रेट देखा गया है टोटल टोटल एनरोलमेंट रेशियो में, ठीक है। Next is gender parity index. इसका मतलब होता है कि जो आपका फीमेल है और मेल है उनको बराबर भागीदारी कर रहे हैं वो या नहीं कर रहे हैं एडमिशन्स में। फॉर एग्जांपल 50 मेल्स ने एनरोल किया तो 50 फीमेल्स भी आ रही हैं या नहीं आ रही, तो उसको बोलते हैं हम जेंडर पैरिटी इंडेक्स से उसको निकालते हैं। तो इस बार का जो जेंडर पैरिटी इंडेक्स है वो अच्छा रहा है, मतलब कि इस बार ज़्यादा फीमेल्स ने पार्ट लिया है पिछले साल की अपेक्षा, ज़्यादा फीमेल्स ने एनरोलमेंट कराया है हायर एजुकेशन पिछले साल की अपेक्षा, ठीक है ना। इसके अलावा 3.38 करोड़ स्टूडेंट्स के अराउंड जो है उन्होंने एनरोल किया है for under graduate and post graduate levels के लिए। और इस 3.38 करोड़ में से 85% स्टूडेंट जो हैं वो किस मेन स्ट्रीम में एनरोल हुए हैं? ह्यूमैनिटीज़ में, साइंस में, कॉमर्स में, इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में, मेडिकल साइंस में, आईटी एंड कंप्यूटर्स में। मतलब 85%, 3.38 करोड़ में से 85% जो है इन सिक्स फील्ड्स में गए हैं। चलिए, यूएस के प्रेसिडेंट जो हैं जॉन जो बाइडन और यूके के जो प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, उन्होंने एक मतलब एग्रीमेंट किया है किस चीज़ को लेकर? अटलांटिक चार्टर को लेकर। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं प्रीलिम्स में या फिर जो है प्री के एग्जाम में कि अटलांटिक अटलांटिक चार्टर किस किस के बीच में हुआ है। तो ये हुआ है यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन के बीच में और यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन के बीच में। ये जो चार्टर होता है ये यूएस यूके के रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग करता है। ये कोई नया नहीं है, वर्ल्ड वार सेकेंड हुआ था उसके बाद से ही ये चार्टर आता है, जिससे कि जो है जो कंट्रीज़ हैं अटलांटिक ओशन के आसपास उनके बीच में एक मतलब जो है हेल्प करने की भावना डेवलप हो और जो ये टफ सिचुएशन आती हैं उनसे कैसे निकला जाए उस बारे में चर्चा हो। तो इस कार इस बार का भी जो चार्टर है वो इसी पर बेस्ड है कि पब्लिक सेफ्टी, जैसा कि आप जानते हो कोविड नाइन्टीन के बाद जो है पब्लिक सेफ्टी मेन इशू है हर कंट्री का, तो पब्लिक सेफ्टी जो है ये मेन पॉइंट है इस बार के चार्टर का भी। जो चार्टर है ये, तो charter needs to deliver international protocols that are straightforward and easy to implement across the globe. Charter चाहेगा कि जो कि ऐसे प्रोटोकॉल्स, ऐसे रूल्स मतलब जो है देना और कंट्रीज़ को, जिससे कि वो ईजिली उसको इम्प्लीमेंट कर सकें, ठीक है, और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो।
ये कोई भी मतलब जो है ये तभी हो सकता है जब ट्रैवल इंडस्ट्री दोनों साइड की, मतलब कि अटलांटिक ओशन है, इसके साइड में यूएस है, इसके साइड में यूके और यूरोप कंट्रीज़ हैं, अफ्रीका है, तो दोनों साइड की कंट्रीज़ के बीच में जो है जो आपका टूरिस्ट इंडस्ट्री है वो डेवलप हो, ट्रैवल इंडस्ट्री है वो डेवलप हो, आसपास में आ जा जाया जा सके, तभी जो है ये चार्टर सक्सेसफुल हो सकता है। ठीक है, तो जैसा मैंने बताया आपको कि जो ये कोई नया नहीं है, वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद ये चार्टर साइन हुआ था, और जिससे कि जो है जो पोस्ट वॉर पीरियड है वो किस तरीके से हम आगे कंटिन्यू करें उस बारे में ये चार्टर आया था। तो उस टाइम भी जो है 1942 तक 26 नेशंस ने इसको सपोर्ट किया था इस चार्टर को। ठीक है, अगला आर्टिकल है सहेल रीजन के बारे में। यहाँ पर जो है 160 लोगों को मारा गया है by in the village, border village in Burkina Faso country है वहाँ पर। ठीक है, तो वहाँ पर अपना टेररिज्म चलता है, रिलीजियस टेररिज्म है, उस वजह से जो है 160 लोग मर गए हैं। तो जान लेते हैं ये सहेल रीजन कहाँ पर है। भाई जैसे कि आप जानते हो कि ये मेडिटेरेनियन सी है और इसके नीचे जो है ये आपका अफ्रीका रीजन है। तो अफ्रीका रीजन में जो है ये ऊपर का जो एरिया है ये सहारा डेजर्ट, सहारा रीजन है, ठीक है ना, डेजर्ट रीजन है। और नीचे जो है ये है आपका ग्रासलैंड, सवाना ग्रासलैंड। तो इसके बीच में जो ये रीजन है ना, from Atlantic to Red Sea या मेडिटेरेनियन सी से रेड सी के बीच में जो ये रीजन आता है इतना, that is a Sahel region, उसको बोलते हैं हम सहेल रीजन। ठीक है, it is a eco climatic bio geographic realm of transition in Africa between Sahara to the north and Sudanian savanna to the south. ठीक है, सवाना जो है ग्रासलैंड्स होती हैं और सहारा का जो रीजन है वो डेजर्ट रीजन होता है। It stretch across the south central latitudes of northern Africa between Atlantic and Red Sea. Atlantic Ocean है और रेड सी के बीच में ये फैला हुआ रहता है। Sahel part of Africa includes from west to east part of northern, ये कंट्रीज़ के नाम दे रखे हैं जो इस रीजन में आते हैं। Northern Senegal, southern Mauritania, central Mali, northern Burkina Faso, the extreme south of Algeria, Niger, extreme north of Nigeria, the extreme north of Cameroon, Central African Republic, central Chad, central and southern Sudan, extreme north of South Sudan, Eritrea and extreme north of Ethiopia. ठीक है ना, ये कंट्रीज़ हैं जो कि सहेल रीजन में आती हैं। अगला आर्टिकल देखते हैं कि लंदन का एक ग्लोबल थिंक टैंक है ओवरसीज डेवलपमेंट Institute, उन्होंने इंडिया के बारे में एक रिपोर्ट रिलीज़ करी है। रिपोर्ट का नाम है the cost of climate change in India. तो उसके अकॉर्डिंग ये बोल रहे हैं कि अगर क्लाइमेट चेंज इस तरीके से ही रहा तो इंडिया को अराउंड थ्री टू टेन परसेंट का जीडीपी लॉस हो जाएगा बाय ट्वेंटी वन हंड्रेड, और पॉवर्टी रेट जो है वो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़ सकता है in twenty forty due to this climate change, अगर क्लाइमेट चेंज ऐसे ही चलता रहेगा तो। तो रिपोर्ट ने ये भी कहा है कि इससे जो है इनइक्वालिटी बढ़ सकती है और पॉवर्टी भी बढ़ सकती है। इसके अलावा जो सीरियल के प्राइस हैं वो भी बढ़ेंगे, वेजेस डिक्लाइन होंगी एग्रीकल्चर में और इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो होगी बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज। ठीक है, तो रिपोर्ट ये भी कहती है कि अगर जो है टू डिग्री सेल्सियस जो टारगेट है कि उससे नीचे भी रखेंगे तो भी जो है इंडिया जो है two point six percent G D P annually lose करेगा, और अगर थ्री डिग्री पहुंच जाता है टेम्परेचर तो thirteen point four percent annually loss कर सकता है जीडीपी में हमारी कंट्री। ठीक है, तो ये एक आई ओपनिंग रिपोर्ट है। महाराष्ट्र सीएम ने गवर्नमेंट से कहा है कि जो है वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत जो है बीड मॉडल को अपनाए। महाराष्ट्र स्टेट के अंदर बीड एक जगह है, वहाँ पर जो है महाराष्ट्र ने अपना एक बीड मॉडल लॉन्च किया था, तो वो चाहते हैं कि जब फसल बीमा में भी वही चीज़ यूज़ की जाए। पहले जान लेते हैं व्हाट इज़ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ये लॉन्च हुई थी 2016 में। ये एक इंश्योरेंस स्कीम है। इसमें क्या होता है कि जो है जो भी फार्मर की क्रॉप होती है पूरा इंश्योर किया जाता है कि अगर उसको उसका लॉस होता है किसी भी वजह से, क्लाइमेटिक रीज़न की वजह से या फिर जो है आपका इकोनॉमी इकोलॉजिकल रीज़न की वजह से लॉस होता है या किसी भी वजह से लॉस होता है, तो जो है फार्मर्स की जो क्रॉप है उसका उसकी लॉस का उसकी भरपाई जो है गवर्नमेंट करेगी। इसके लिए जो फार्मर है उसको जो है कुछ अमाउंट प्रीमियम देना पड़ेगा, मतलब कि अराउंड 1.5 टू 2% प्रीमियम जो है वो फार्मर देगा, बाकी का बाकी का जो प्रीमियम है वो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट आपस में बियर करेगी। ये जो है सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो कि इम्प्लीमेंट की जाएगी by state agriculture department as per the central guidelines. For farmers the low rate of premium and relatively decent coverage make the scheme attractive, मतलब कि इसमें जो प्रीमियम है उसका रेट भी बहुत कम है, जिससे कि जो है हर फार्मर्स को ये अच्छी लगती है स्कीम। 2020 से पहले पहले जिन फार्मर्स पे लोन था उनके लिए कंपलसरी थी, लेकिन और फार्मर्स के लिए ये ऑप्शनल थी। अब सभी के लिए ये ऑप्शनल हो गई है कि जिसके पास लोन है वो, या फिर जिसके पास लोन नहीं है वो फार्मर्स भी ऑप्शनल है कि वो इस स्कीम को लें या नहीं लें। ठीक है, इसके बनस्पत जो है स्टेट गवर्नमेंट जो है महाराष्ट्र के, उन्होंने बीड मॉडल अपनाया था। इसके अकॉर्डिंग क्या था, बीड मॉडल कहाँ पे अपनाया गया था, ये जो ड्रॉट प्रोन एरिया है मराठवाड़ा रीजन का, वहाँ पर एक बीड जगह है, वहाँ पर ये जो है इंश्योरेंस का मतलब जो है बहुत चैलेंज था कि भाई आए दिन वहाँ पे सूखा पड़ रहा था, इंश्योरेंस कंपनी कोई भी आगे नहीं आ रही थी। तो वहाँ पर जो लोकल इंश्योरेंस कंपनी है, इंडियन एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी, उन्होंने ये स्कीम लॉन्च करी। उन्होंने इस स्कीम में क्या बताया कि भाई इंश्योरेंस कंपनी जो है 110% का प्रीमियम कलेक्टेड, जो प्रीमियम कलेक्ट होगा उसका 110% का कवर देगी। फॉर एग्जांपल सौ रुपये आए एज अ प्रीमियम तो एक सौ एक सौ दस रुपये ये इंश्योरेंस कंपनी देगी। ठीक है, लेकिन जो है उसमें ये बात था, अगर ऐसा होता है कि जो है जो कंपनसेशन स्टेट गवर्नमेंट अनाउंस करती है और वो कवर जो है मतलब एक सौ सौ रुपये प्रीमियम में पे किए किसान ने, एक सौ दस रुपये इंश्योरेंस कंपनी देगी। और फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने कहा कि हम तो जो है आपको कंपनसेशन देंगे एक सौ तीस एक सौ एक सौ तीस रुपये का, तो भाई बीस रुपये का डिफरेंस आ गया। ये जो बीस रुपये का डिफरेंस है ये स्टेट गवर्नमेंट पे करेगी, ये इंश्योरेंस कंपनी पे नहीं करेगी। और अगर ऐसा हुआ कि जो कंपनसेशन कम है, फॉर एग्जांपल सौ रुपये जमा हुआ था प्रीमियम, एक सौ दस रुपये देना इंश्योरेंस कंपनी को, लेकिन जो कंपनसेशन अनाउंस हुआ स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा वो अस्सी रुपये ही हुआ, तो उसका मतलब है कि जो तीस रुपये तो बच गए, तीस रुपये तो कम देने पड़े इंश्योरेंस वालों को, और बीस का नुकसान है किसान को। तो उस केस में क्या होता है कि जो है स्टेट ये जो है जो ये अमाउंट बचती है उसका बीस परसेंट, मतलब कि बीस रुपये जो है उसका बीस परसेंट जो है वो रखेगी insurance company as a handling charges, और बाकी का जो पैसा है वो स्टेट गवर्नमेंट को रियम्बर्स कर दिया जाएगा। अब आप कहेंगे कि ये कि भाई किसान को क्यों, किसान को नुकसान कैसे है? किसान को नुकसान इसमें इतने इसलिए इसमें इसलिए इतना नहीं है क्योंकि जो प्रीमियम दिया जाएगा उसमें से केवल उसका जो है कुछ पार्ट ही किसान देगा, मैक्सिमम पार्ट प्रीमियम का स्टेट गवर्नमेंट ही देगी। इसलिए यहाँ पर जो है वापस जो प्रीमियम होगा वो स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट ही बियर कर रही है मैक्सिमम पार्ट इस इंश्योरेंस स्कीम का। तो ये है बीट मॉडल। तो पूछ सकते हैं बीट मॉडल क्या है, ठीक है, और आपको ये समझ में आया होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी जो है लक्षद्वीप आइलैंड में जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं वहाँ के, उन्होंने जो है एमपी जा रहे थे वहाँ लोगों से मिलने, उनको मना कर दिया जाने के लिए, तो उन्होंने breach of privilege motion file किया है, ठीक है। तो एमपी ने ये बोला है कि जो है एक पार्लियामेंटेरियन का राइट है कि वो फ्रीली मूव कर सकता है, लोगों से मिल सकता है, अगर उसको ऐसा करने से रोकते हैं तो ये उसके प्रिविलेज का ब्रीच है, उसका मतलब कि जो सम्मान है वो नहीं किया गया है। तो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज के बारे में कहाँ पर दिया गया है, तो ये पावर्स और privilege and immunities of either house of Indian parliament of of its member and committees are laid down in article 105। जो आपके एम पीज़ वगैरह होते हैं उनका जो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है या प्रिविलेज की बात, इम्यूनिटीज़ की बात की गई है आर्टिकल 105 में। वहीं स्टेट के जो होते हैं एम एल एज़ वगैरह उनके लिए बात की गई है एक सौ वन नाइन्टी फोर आर्टिकल के अंदर, ठीक है। पार्लियामेंट्री प्रिविलेज जो है ये बताता है कि जो है किसी भी जो लेजिस्लेचर है, जो एमपी या एमएलए है, उनके पास क्या राइट्स और इम्यूनिटीज़ हैं, ठीक है, जिसको वो एंजॉय कर सकते हैं, मतलब कि यूज़ कर सकते हैं। और ये जो प्रिविलेजेस हैं ये इनको प्रोटेक्ट करते हैं अगेंस्ट सिविल और criminal liabilities for action done और statement made in the course of their legislative duty. अगर वो कोई काम लॉ बना रहे हैं या अपना काम परफॉर्म कर रहे हैं, उस दौरान उन्होंने कुछ सिविल या क्रिमिनल लाइबिलिटीज़ उन पे आ गई हैं, कोई ऐसी स्टेटमेंट दे दी है, तो उससे इम्यून करता है ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस, ठीक है दोस्तों।
अगला आर्टिकल है कि नीति आयोग आरएमआई इंडिया ने मिलकर एक रिपोर्ट रिलीज़ करी है, a road map for clean and cost effective good transport. ये मेनली बताता है कि आखिर किस तरीके से लॉजिस्टिक सेक्टर को मतलब जो है लिक्विडेटिव बनाया जाए और आने वाले टाइम में किस तरीके से वो बेनिफिशियल हो सकता है इकोलॉजिकली भी और इकोनॉमिकली भी। तो जान लेते हैं कि फ्राइट ट्रांसपोर्ट जो है इंडिया का वो किस तरीके से है। फ्राइट ट्रांसपोर्ट जो है इस समय इंडिया की जो इकोनॉमी की ग्रोइंग है उसका बैकबोन है, मतलब कि जो है जो इकोनॉमी ग्रो कर रही है इंडिया की उसमें एक मेन रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि जो सामान का आना जाना है, गुड सर्विसेज का जो मूवमेंट है वो डिपेंड करता है फ्राइट ट्रांसपोर्ट के ऊपर। तो freight transport should be more cost effective, efficient and cleaner, जिससे कि एनवायरनमेंट को एनवायरनमेंट को भी लॉस ना हो। तो हम देखें तो जो है फ्राइट फ्राइट ट्रांसपोर्ट जो है हाई लॉजिस्टिक कॉस्ट की वजह से जो है मतलब बहुत सवाल आते हैं इसके ऊपर। और जो है कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है, एयर पॉल्यूशन है, इसकी वजह से भी जो डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है, एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो है, वो भी सवाल खड़ा करते हैं कि आखिर किस तरीके से जो है फ्राइट ट्रांसपोर्ट को इकोनॉमिकल भी बनाया जाए और जो है एनवायरनमेंट इकोलॉजिकली भी जो है साउंड बनाया जाए। तो इसी को लेकर रोड मैप तैयार किया गया है कि आखिर किस तरीके से जो है फ्राइट ट्रांसपोर्ट का डेवलपमेंट हो, लेकिन जो हमारा जो एनवायरनमेंट है वो भी सफ़र ना करे। तो इस रिपोर्ट के अनुसार इंडिया के पास पोटेंशियल है कि वो लॉजिस्टिक कॉस्ट को अपनी फोर परसेंट ऑफ जीडीपी तक रिड्यूस कर सकता है। इसके अलावा ten giga tons of cumulative C O two gas का एमिशन वो रोक सकता है by between twenty twenty and twenty fifty के बीच में, अगर वो चाहे तो इंडिया। इसके अलावा नाइट्रोजन ऑक्साइड का जो एमिशन है, पर्टिकुलेट मैटर का एमिशन है, वो भी कम किया जा सकता है by thirty five percent and twenty four twenty eight percent by twenty fifty, ठीक है ना, जो कि मेन मेन कॉज हैं एनवायरमेंटल पॉल्यूशन के, that is nitrogen oxide and particulate matter. ये भी कम किया जा सकता है अगर वो ये रोड मैप को फॉलो करते हैं डिफरेंट फ्लाइट सेक्टर्स, ठीक है। तो ये सब इस रिपोर्ट के बारे में है, ये आप पॉइंट्स याद भी कर सकते हो या एक आध डेटा आपको याद हो जाए रह जाए तो बहुत अच्छी बात है एग्जाम में लिखने के लिए। चलिए अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला आर्टिकल है यहाँ पर हिंदू कुश हिमालयाज़ के बारे में एक रिपोर्ट आई है। तो उसमें ये कहा गया है कि हिंदू कुश हिमालयाज़ से जो है, जो वहाँ पर आइस है बहुत ही हाई रेट से पिघल रही है, मेल्ट हो रही है, ठीक है। और ये कहा गया है कि जो two third of the ice जो है ट्वेंटी वन हंड्रेड तक मेल्ट हो जाएगी। अगर ऐसा हो जाता है तो साउथ ईस्ट एशिया में जो टू बिलियन पीपल रह, रह रहे हैं उनको फूड और वाटर की शॉर्टेज होने वाली है।
हिंदू कुश हिमालय के बारे में जान लेते हैं कि ये एक थर्ड पोल कहलाता है हमारे अर्थ का। दो पोल तो हैं, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, और थर्ड पोल जो है वो हिंदू कुश हिमालय है। क्यों? क्योंकि 3500 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ ये एरिया है और पूरा बर्फ़ से ढका हुआ है। ये जो एरिया है ये इंडिया, नेपाल, चाइना में फैला हुआ है, ठीक है। हिंदू कुश हिमालय का जो रीजन है वो पमीर माउंटेन्स जो हैं वहाँ काराकोरम माउंटेन्स और हिमालय माउंटेन्स को मिला के बनता है ये हिंदू कुश हिमालयाज, ठीक है। ये जो वैली है अमू दरिया, ठीक है, नॉर्थ में, और जो है साउथ में जो है इंडस रिवर वैली है, इसके बीच में फैला हुआ है। तो ये लोकेशन आपको आनी चाहिए कि आखिर नॉर्थ में कौन सा, कौन सी वैली है, साउथ में कौन सी वैली है, ठीक है, किस किस कंट्री में फैला हुआ है हिंदू कुश हिमालय, पूछ लेते हैं ये, ठीक। यहाँ पर जो है वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट स्टोरेज है फ्रोजन वाटर का आफ्टर अंटार्कटिका एंड आर्कटिक। आ रही बात समझ में? और 240 मिलियन लोग रह रहे हैं इस रीजन के अराउंड में, 1.7 बिलियन रहते हैं जो यहाँ से रिवर निकलती हैं उसके अराउंड में, और जो इस बेसिन में फूड ग्रो होता है वो फीड करता है अराउंड 3 बिलियन पीपल लोगों को। तो इतना इंपॉर्टेंट है ये हिंदू कुश हिमालय की जो आइस है। अगला आर्टिकल है, दिल्ली ने मास्टर प्लान लॉन्च किया है अपना 2014 के लिए, किस चीज़ को अचीव करने के लिए, for a sustainable liveable and vibrant Delhi. ये एक मास्टर प्लान लॉन्च हुआ है। इसके मास्टर प्लान के अकॉर्डिंग जो है ये, ये एश्योर किया जाएगा जो हाउसिंग सेक्टर है वो इम्प्रूव किया जाए, पार्किंग सेक्टर जो है वो इम्प्रूव किया जाए, ठीक है, और जो वेहिकुलर पॉल्यूशन है उसको भी कम किया जाए। तो ये तीन बातें ध्यान में दी, ध्यान में रखी हैं कि in the housing sector it talks about the incentivising rented accommodation by inviting private players and government agencies to invest more keeping in mind the large migrant, migrant population. मतलब कि जैसे 2021 तक हो सकता है कि जैसे बहुत सारे लोग दिल्ली में आएँ तो रेंट इकोनॉमी डेवलप हो, मतलब कि जो फ्लैट्स बन गए हैं, घर बन गए हैं, खाली पड़े हैं, तो उनको रेंट पे दिया जाए। ए, ऐसा एक फ्रेमवर्क तैयार किया जाए जिससे कि लोग डरे ना रेंट पे देने के लिए मकान को अपना, ठीक है, और कंस्ट्रक्शन ना हो, जो एग्जिस्टिंग कंस्ट्रक्शन है वहीं पर ही जो है रेंट पॉलिसी अपनाई जाए। इसके अलावा यूज़र पे प्रिंसिपल, मतलब कि जो पार्किंग की प्रॉब्लम्स है उसको एड्रेस करने के लिए यूज़र ही पे करे और जो है अपने पर्सनल मोटर के लिए जो है व्हीकल पार्क कहाँ करना है, और जो है जो भी पार्किंग फैसिलिटीज़ हैं, स्ट्रीट्स हैं, स्पेस, स्पेसेस जो बनाई जाएंगी वहाँ पर जो है इस तरीके की अरेंजमेंट हो कि जो है यूज़र से जो पैसा है उसी से ही डेवलपमेंट हो पार्किंग के एरिया का। इसके अलावा ये मिनिमाइज़ किया जाएगा कि जो व्हीकुलर पॉल्यूशन है वो कम किया जाए, ठीक है, कुछ ऐसी टेक्नि-, ऐसी टेक्नोलॉजी यूज़ की जाए व्हीकल्स के अंदर जिससे कि जो है पॉल्यूशन कम हो। ये जो उसके अलावा एक और इसमें बात की गई है, यमुना के आसपास जो भी है एरिया वो 300 मीटर तक बफर जोन बनाया जाए कि वहाँ पर कोई भी एनक्रो-, एनक्रोचमेंट ना हो, जिससे कि जब बाढ़ वगैरह आती है यमुना रिवर में तो जो उससे जो वहाँ लोग रह रहे हैं उनको इफेक्ट ना आए। तो ये चार चीज़ें हैं इस मास्टर प्लान के अंदर। चलिए अगला आर्टिकल देख लेते हैं, पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में है ये। पक्के टाइगर रिजर्व जो है, जो कि पक्कोही टाइगर रिजर्व भी बोलते हैं इसको, इसको अभी जो है इंडियन बायो बायोडाइवर्सिटी अवार्ड मिला है 2016 का फॉर टाइगर रिजर्व, ठीक है। इन्होंने जो है अभी हॉर्नबिल जो होती है उनका कंजर्वेशन किया है, जो कि एक थ्रेटेंड स्पीशीज़ है, ठीक है। हॉर्नबिल नेस्ट अडॉप्शन प्रोग्राम के तहत इनको जो है इंडियन बायो बायोडाइवर्सिटी अवार्ड मिला है 2016 का। ये जो पक्के टाइगर रिजर्व है इसके वेस्ट में जो है नॉर्थ में कामेंग रिवर बहती है और जो ईस्ट है वहाँ पर पक्के रिवर फ्लो करती है। चलिए अगला आर्टिकल देखते हैं, F S S A I के बारे में देख लेते हैं। ये एक ऑटोनॉमस स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि under F S S A act के तहत एस्टेब्लिश की गई थी। ये हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के अंदर में आती है और कोई भी बिज़नेस चाहता है जो कि फूड रिलेटेड बिजनेस है उसको जो है सर्टिफिकेट और लाइसेंस चाहिए एफ एस एस ए आई का, अगर अपना काम उसको स्टार्ट करना है। तो दोस्तों ये आर्टिकल थे आज के, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। अगर अच्छी लगी video please like this video, share this video and subscribe my channel. Thank you, have very nice day.